दोस्तों, अगर आप जल्दी अमीर बनना चाहते हो तो आपके पास एक ऑप्शन है शेयर मार्केट। शेयर मार्केट एक ऐसा चीज़ है जहाँ पे रिस्क लिमिटेड है लेकिन रिवॉर्ड यहाँ पे अनलिमिटेड है। अगर आप शेयर मार्केट में एक सौ रुपीस लगाया तो वो एक करोड़ भी हो सकता है, एक लाख भी हो सकता है, लेकिन आपका जो रिस्क होगा यहाँ पे एक सौ रुपीज़ का ही होगा। अगर डूबेगा तो एक सौ रुपीज़ डूबेगा, लेकिन यहाँ पे रिवॉर्ड अनलिमिटेड है, आपका कोई पता नहीं है आपको कितना मल्टीफोल्ड आपका पैसा होगा। लेकिन इसके साथ साथ आपको यहाँ पे रिस्क जो होता है, अगर आप अच्छा स्टॉक में अच्छा एनालाइज ना करके अच्छा फंडामेंटल स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं करोगे तो आपका पैसा डूब भी सकता है। तो इसीलिए आपको जो अच्छा रिसर्च करके अच्छा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग वो स्टॉक में इन्वेस्ट करना पड़ता है। एंड अगर आप सोच रहे हो कि मेरा पैसा ऐसा स्टॉक में इन्वेस्ट करूँ कि जो हमें बहुत ही कम समय में मेरा पैसा मल्टीफोल्ड रिटर्न कमा के मुझे दे, तो इसके लिए आपको स्मॉल कैप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक्स ही एक ऐसा स्टॉक्स होता है जो बहुत ही तेज़ भागता है एंड बहुत मल्टीफोल्ड रिटर्न लोगों को कमा के देता है। लेकिन बात आता है जब स्मॉल कैप स्टॉक्स का, तो यहाँ पे रिस्क भी इन्वॉल्व हो जाता है। इसके लिए आप अगर रिस्क लेना चाहते हो तो स्मॉल कैप स्टॉक आपके लिए तो ठीक है। अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते हो तो आप लार्ज कैप स्टॉक्स में जा सकते हो, एफ डी में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे जो स्मॉल कैप स्टॉक होता है उसमें रिस्क तो ज़्यादा होता है, लेकिन आप अच्छा एनालाइज करके अच्छा फंडामेंटल वाला स्टॉक में इन्वेस्ट करोगे तो आपका यहाँ पे पैसा बढ़ने का ही चांसेस ज़्यादा होता है। क्योंकि अगर जो लार्ज कैप स्टॉक आप देखोगे तो वो पहले स्मॉल कैप स्टॉक था, फिर मिड कैप बना, फिर लार्ज कैप बना। तो ये जो आप स्मॉल कैप स्टॉक में इन्वेस्ट करोगे ये भी एक दिन ना एक दिन अगर अच्छा हो तो लार्ज कैप भी बनेगा, तब आपको मल्टीफोल्ड रिटर्न मिलने का चांसेस ज़्यादा होता है। तो इसके लिए आज की इस वीडियो में आपको कुछ स्टॉक्स के बारे में बताऊंगा, फुल एनालाइज भी करूंगा एंड इसका फंडामेंटल भी स्ट्रॉन्ग है, पास्ट परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा है। तो ये जो स्टॉक ये फ्यूचर में जाके लार्ज कैप बनने का भी पोटेंशियल रखता है। तो इसके लिए वीडियो को आपको पूरा देखना पड़ेगा, क्योंकि शेयर मार्केट में अधूरा ज्ञान बहुत ही खतरनाक होता है। आधा देख के आप चले जाओगे तो आपको लॉस भी हो सकता है। इसलिए ये जो वीडियो मैं आपको स्टॉक के बारे में एनालाइज करूंगा वो आपको पूरा देखना पड़ेगा, तभी आपको फ़ायदा हो सकता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक भी कर देना उसके साथ साथ, एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर देना। तो चलिए अभी एक एक करके स्टॉक्स को कवर करता है। तो दोस्तों हमारे लिस्ट में जो सबसे पहला वाला कंपनी है इसका नाम है apcotex industries limited. Company nineteen eighty में स्टार्ट हुआ था एंड कंपनी का जो लीडर है यहाँ पे मिस्टर अतुल चौकसी, जो कि एशियन पेंट का एम डी है। अब कंपनी का प्रोडक्ट देखें तो यहाँ पे company synthetic latex and synthetic rubber manufacture करता है। कंपनी की प्रोडक्ट पोर्टफोलियो देखें तो सिंथेटिक रबर के अंदर nitrile rubber, high styrene rubber, nitrile rubber, nitrile poly blends and nitrile powder आ जाता है। सिंथेटिक लेटेक्स के अंदर X S B latex, B P latex, styrene acrylics and nitrile latex आता है।
उसके बाद कंपनी की रेवेन्यू ब्रेकअप देखें तो सिंथेटिक लैटेक्स कैटेगरी से पचपन परसेंट ऑफ the revenue आता है एंड सिंथेटिक रबर और अदर प्रोडक्ट से कंपनी की रेस्ट ऑफ the revenue आता है। जियोग्राफिकल प्रेजेंस देखें तो कंपनी चालीस प्लस कंट्रीज़ में प्रेजेंस करता है एंड कंपनी यहाँ पे डोमेस्टिक सेल्स बयासी परसेंट लेता है और एक्सपोर्ट से कंपनी की जो रेस्ट ऑफ the जो रेवेन्यू है अठारह परसेंट आ जाता है। कंपनी की कैपेसिटी की बात करें तो कंपनी की दो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है जो कि लोकेटेड है तंजोला महाराष्ट्र पे एंड वालिया जो गुजरात पे है। कंपनी की कैपेसिटी देखें तो सिंथेटिक लेटेक्स से पचपन हज़ार M T P A and nitrile rubber and allied product से बीस हज़ार M T P A, high styrene rubber से सात हज़ार M T P A capacity रखता है। कंपनी की क्लाइंट्स देखे तो यानी कि कस्टमर बेस कंपनी का यहाँ पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, देख सकते हो like I T C, J P paper, J K paper, Pidilite industries, M R F, S R F, Century Inka, Blade, Paragon, Ajanta footwear, Relaxo, Jayashree polymers and others etcetera. यहाँ पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्लाइंट्स है कंपनी का। उसके बाद दोस्तों कंपनी ने ओमनोवा सॉल्यूशन इंडिया लिमिटेड को दो हज़ार सोलह में छत्तीस करोड़ से हंड्रेड परसेंट एक्वायर्ड किया था। ये जो कंपनी था ये जो apcotex इंडिया लिमिटेड कंपनी से आगे सेकेंड प्रोड्यूसर कंपनी था स्टायरीन रबर मैन्युफैक्चर करने में, जिसका यहाँ पे फैक्ट्री था वलिया गुजरात पे। इसको हंड्रेड परसेंट कंपनी एक्वायर्ड कर चुका है, जो कि बहुत ही अच्छा बात है। अब दोस्तों चलिए कंपनी की फंडामेंटल देख लेता है। कंपनी की मार्केट कैप दो हज़ार पाँच सौ तीस करोड़ का बहुत ही छोटा कंपनी है। स्टॉक का पी देखे तो अट्ठाईस का है, जबकि इसका इंडस्ट्री का पी सत्रह का है। Return on capital employed उन्नीस परसेंट का है, रिटर्न ऑन इक्विटी पंद्रह परसेंट का है, जो कि बहुत अच्छा माना जाता है। प्रोमोटर होल्डिंग अट्ठावन परसेंट का है, जो कि बहुत ही अच्छा है। डेप्ट देखे तो छत्तीस करोड़ का है एंड कंपनी की एनुअल इनकम चौवालीस करोड़ का है। इसके पास इक्यावन करोड़ का फ्री कैश फ्लो भी है, तो कंपनी यहाँ पे कम्प्लीटली डेप्ट फ्री है। ई पी एस देखे तो सत्रह का है, जो कि इसका प्राइस से बहुत ही अच्छा है। कंपनी की सेल्स ग्रोथ पिछले पाँच सालों से पंद्रह परसेंट के साथ कंपाउंड हुआ है। कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ पिछले पाँच सालों से सोलह परसेंट के साथ कंपाउंड हुआ है। कंपनी की डिविडेंड यील्ड देखें तो ज़ीरो पॉइंट सेवन टू परसेंट का है, जो कि बहुत अच्छा है। डेप्ट टू इक्विटी ज़ीरो पॉइंट टेन का है, जो कि बहुत ही अच्छा है एंड कंपनी डेप्ट फ्री है कम्प्लीटली। पेट्रोस्की स्कोर सेवन का है, जो कि इंडिकेट करता है कंपनी यहाँ पे बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है। अब दोस्तों कंपनी की फाइनेंशियल ट्रेंड देखें तो दो हज़ार सत्रह में चौंतीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ है एंड इस सालों में कंपनी का चौवालीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। दो हज़ार बीस में कंपनी की कोविड की वजह से लॉस हुआ था, लेकिन बहुत अच्छा सा रिकवर भी किया है और ये जो प्रॉफिट ये पाँच सालों से लगातार इंक्रीज हो रहा है, तो हमें लगता है इसका प्राइस फ्यूचर में जाके बहुत ही इंक्रीज करेगा।
अब दोस्तों कंपनी की प्राइस इसका इंट्रिंसिक वैल्यू से कम नहीं है, लेकिन इसका प्राइस अभी बहुत ही कम है। वैल्यू इन्वेस्टिंग तो के लिए अच्छा नहीं है, लेकिन स्टॉक का प्राइस अभी बहुत ही कम प्राइस में मिल रहा है। रिटर्न भी कंपनी का अच्छा है, डिविडेंड भी कंपनी बहुत ही अच्छा पे आउट करता है। कंपनी यहाँ पे ओवर बॉट जोन पे पहुँच चुका है, तो इसका प्राइस अभी ठीक ठाक है, लेकिन आप थोड़ा वेट करो, अगर आपको और भी नीचे मिल जाए तो आप और भी खरीदारी कर सकते हो, लेकिन इस लेवल पे थोड़ा बहुत क्वांटिटी आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। कंपनी कोई डिफ़ॉल्ट एक्टिविटी भी यहाँ पे नहीं है। अभी दोस्तों कंपनी की एक शेयर का प्राइस चल रहा है फोर हंड्रेड एटी एट का एंड इसका ये पाँच साल का return two hundred twenty eight percent का, तो आप चाहो तो इस स्टॉक को कंसिडर कर सकते हो। अब दोस्तों हमारे लिस्ट में जो सेकंड कंपनी है इसका नाम है Godavari power and Ispat limited. Company यहाँ पे आयरन ओरी का माइनिंग करता है and iron ore plates, sponge iron, steel billets, wire rods, H B wire and ferro alloys manufacture करता है। अब दोस्तों कंपनी की कैपेसिटी देखें तो आयरन ओरी से two point one million tons per annum, iron ore plate से two point eight million P T P A ton per annum, sponge iron से zero point five million T P A, billet से zero point four million T P A, M S round से zero point four million T P A, H B wire से zero point fifteen million T P A, ferro alloy से sixteen thousand five hundred T P A, power से सेवेंटी थ्री मेगावाट यहाँ पे कंपनी कैपेसिटी रखता है। अब दोस्तों चलिए अभी कंपनी की फंडामेंटल्स देख लेता है। कंपनी की market cap six thousand five hundred seventy nine crore का, कंपनी की पीई है यहाँ पे फोर पॉइंट सेवन फोर का, जबकि इसका इंडस्ट्री का पीई सिक्सटीन का है, तो बहुत ही अच्छा वैल्यूएशन पे मिल रहा है। आर ओ सी देखे तो थर्टी सेवन परसेंट का है, रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे थर्टी सेवन परसेंट का है, जो कि बहुत अच्छा माना जाता है। प्रोमोटर होल्डिंग सिक्सटी सेवन परसेंट का है, जो कि बहुत अच्छा है एंड यहाँ पे zero point nine seven percent pledge भी होके रखा है। डेप्ट देखे तो फोर हंड्रेड सिक्सटी नाइन करोड़ का है, जबकि कंपनी का एनुअली इनकम six hundred thirty eight crore का है, तो कंपनी का एनुअली इनकम इससे रिजर्व से ज़्यादा है। कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है इसके लिए। ई पी एस देखे तो अट्ठानवे का है, जो कि इसका प्राइस से एवरेज है, बहुत ही अच्छा है। Dividend yield zero point nine nine percent, company की डेप्ट to equity zero point eighteen percent का, जो कि बहुत अच्छा है। फ्री कैश फ्लो भी है कंपनी के पास नाइन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन करोड़ का। पेट्रोस्की स्कोर एट का है, जो कि इंडिकेट करता है कंपनी फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। अब दोस्तों कंपनी पिछले पाँच सालों से फिफ्टीन परसेंट के साथ सेल्स ग्रोथ इसका कंपाउंड हुआ है एंड पिछले पाँच सालों से इसका प्रॉफिट ग्रोथ पचपन परसेंट के साथ कंपाउंड हुआ है। अब दोस्तों कंपनी की फाइनेंशियल ट्रेंड देखें तो कंपनी को जो दो हज़ार सत्रह में चौहत्तर करोड़ का लॉस हुआ था, दो हज़ार अठारह के बाद कंपनी को दो साल लगातार प्रॉफिट हुआ है, लेकिन दो हज़ार बीस में कंपनी को कोविड की वजह से लॉस हुआ था। अभी दोस्तों इस सालों में दो हज़ार इक्कीस में कंपनी को हाईएस्ट प्रॉफिट हुआ है छह सौ अड़तीस करोड़ का, जो कि बहुत अच्छा है।
दोस्तों कंपनी की प्राइस इसके इंट्रिंसिक वैल्यू से कम है, जो वैल्यू इन्वेस्टिंग के लिए अच्छा माना जाता है। इसका रिटर्न भी अच्छा है, कंपनी को एंट्री पॉइंट भी अच्छा है जो कि ओवरबॉट जोन पे नहीं है। कंपनी का कोई डिफ़ॉल्ट एक्टिविटी भी नहीं है, लेकिन कंपनी हाँ यहाँ पे डिविडेंड उतना नहीं देता है, लेकिन इतना कम छोटा कंपनी से डिविडेंड एक्सपेक्ट भी किया नहीं जा सकता है। अब दोस्तों इस कंपनी का एक शेयर का प्राइस चल रहा है four hundred thirty six point forty पैसा एंड इसका एक साल का रिटर्न है one hundred twenty nine point ninety two percent. तो आप चाहो तो इस स्टॉक को कंसिडर कर सकते हो। अब दोस्तों हमारे लिस्ट में जो थर्ड नंबर का कंपनी है इसका नाम है rajratan global wire limited. Company nineteen eighty nine में एस्टेब्लिश्ड हुआ था। कंपनी यहाँ पे wire, high carbon steel wire with specialization in T B W manufacture करता है, जो कि ब्रोंज कोटेड है एंड ये यूज़ किया जाता है tyre and drone steel wire में and also used in automobile, construction and engineering industries. Company की मार्केट पोजीशन देखें तो कंपनी एशिया का largest bead wire manufacturer company है एंड कंपनी यहाँ पे थाईलैंड में एक मैन्युफैक्चरर है, जो कि यहाँ पे कंपनी पच्चीस परसेंट मार्केट शेयर होल्ड करता है एंड इंडिया में यहाँ पे कंपनी का टी बी डब्ल्यू मैन्युफैक्चरर है जो कि पचास परसेंट शेयर होल्ड करता है। दोस्तों कंपनी की यहाँ पे क्लाइंट्स देखें तो पचासी परसेंट जो कस्टमर और जो क्लाइंट्स है वो पाँच सालों से कंपनी के साथ जुड़े हुए हैं। इंडियन क्लाइंट्स के बाद बोले तो Apollo tyres, A T G, Birla tyres, CEAT, M R F, Balkrishna and etcetera यहाँ पे क्लाइंट्स हैं। थाईलैंड का क्लाइंट्स यहाँ पे Bridgestone, Sentury tyre, Destown and etcetera. International clients देखे तो टोयो टायर्स, नैनकेंग, यहाँ पे ट्रिलिंग बॉर्ग एंड एक्सेट्रा। कंपनी की यहाँ पे बेसिकली दो मैन्युफैक्चरर फैसिलिटी है, यहाँ पे एक इंडिया के पीथमपुर पे है और और दो यहाँ पे थाईलैंड में है। इंडिया में जो यहाँ पे कैपेसिटी है seventy two thousand T P A यानी कि टॉन्स पर एनम, और जो थाईलैंड पे forty thousand T P A. Company का जियोग्राफिकल रेवेन्यू देखे तो इंडिया से सिक्सटी सिक्स परसेंट रेवेन्यू आता है and rest of the world से थर्टी फोर परसेंट का रेवेन्यू आता है। अब दोस्तों कंपनी की फंडामेंटल्स देखें तो इसका market cap three thousand and one hundred ninety nine crore का बहुत ही छोटा कंपनी है। इसका पी देखें तो ट्वेंटी फाइव का है, return on capital employed thirty nine percent का है, रिटर्न ऑन इक्विटी forty three percent का है जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है। प्रमोटर होल्डिंग सिक्सटी फाइव परसेंट का है जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है। डेप्ट वन थर्टी सेवन करोड़ का है। इसके पास जो एनुअली इनकम है कंपनी का वन ट्वेंटी फोर करोड़ का एंड कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो भी है थर्टी टू का, तो कंपनी यहाँ पे ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। उसके बाद ई पी एस देखें तो चौबीस का है जो कि इसका प्राइस से एवरेज माना जाता है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखें तो बीस परसेंट का है। सेल्स ग्रोथ पिछले पाँच सालों से पच्चीस परसेंट के साथ कंपाउंड हुआ है एंड इसका प्रॉफिट ग्रोथ पिछले पाँच सालों से पैंतालीस परसेंट के साथ कंपाउंड हुआ है। रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे डेप्ट to equity zero point forty का है जो कि बहुत अच्छा है। पेट्रोस्की स्कोर सेवन का है जो कि सीधा इंडिकेट करता है कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है।
कंपनी की क्वार्टरली प्रॉफिट देखें तो पिछले साल में इसी क्वार्टर में चौदह करोड़ का प्रॉफिट हुआ है एंड जो इस सालों में दिसंबर का क्वार्टर में बत्तीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ है एंड ये पाँच सालों से लगातार इंक्रीज ही होते जा रहा है, जो कि बहुत अच्छा है। एंड ईयरली प्रॉफिट देखें तो दो हज़ार सत्रह में अठारह पॉइंट आठ सात करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। उसके बाद बड़ा थोड़ा यहाँ पे डिक्लाइन हुआ, फिर यहाँ पे तीन सालों से कंपनी का प्रॉफिट बहुत अच्छा हुआ एंड इस सालों में कंपनी को तिरेपन करोड़ का यानी कि हाईएस्ट प्रॉफिट हुआ है। अब दोस्तों कंपनी यहाँ पे छोटा कंपनी है तो इसका इंट्रिंसिक डाटा नहीं है, डिविडेंड का भी डाटा नहीं है, लेकिन फिर भी कंपनी छोटा है, डिविडेंड भी एक्सपेक्ट किया नहीं जा सकता। आप यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो, डिविडेंड आपको एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे रिटर्न भी कंपनी का अच्छा है, एंट्री पॉइंट भी अच्छा है, यानी कि ओवरबॉट जोन पे नहीं है। लेकिन कंपनी का एक नेगेटिव चीज़ है, कंपनी ए एस एम लिस्ट पे है, तो इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी ख़राब है। अगर कंपनी ऐसे ही परफॉर्मेंस करता रहे तो यहाँ से जो ए एस एम लिस्ट हट भी जाएगा। अब दोस्तों इस कंपनी की एक शेयर का प्राइस चल रहा है सिक्स हंड्रेड थर्टी रुपीज़। अभी जो ये वीडियो शूट कर रहा हूँ तब ये जो हर एक स्टॉक का प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ, हो सकता है कि आप बाद में देख रहे हो इसका प्राइस थोड़ा ऊपर नीचे आपको देखने को मिलेगा, लेकिन आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो कर रहे हो तो आपको कोई पैनिक होने का बात नहीं है। पाँच साल का रिटर्न कंपनी का one thousand five hundred eighty nine percent का। एंड दोस्तों अगर ये तीनों में से कोई भी स्टॉक आपको अच्छा लगे तो आप खरीद सकते हो, बहुत ही अच्छा स्टॉक है। एंड याद रखना ये वीडियो जस्ट एजुकेशनल पर्पसेस के लिए था। आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले आप खुद से स्टडी कर लीजिएगा। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।